Hey guys and hope you all are doing well. मैं हूं आप लोगों का होस्ट दोस्त पुनीत और आज मेरे पास ना एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है आप लोगों के लिए। आज मेरे पास एक फुल आरजीबी कलर स्पेक्ट्रम वाली सी ओ बी लाइट है जो कि आती है Digitek की तरफ से, जिसका नाम है D C L two hundred watt R G B C O B light. और इस लाइट की एक सबसे अच्छी खासियत यह है कि ये one of the affordable full RGB colour spectrum वाली लाइट है, जो कि इसका प्राइस अराउंड एमआरपी आपको कॉस्ट करती है twenty five thousand nine ninety rupees से। वैसे इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगा, तो अगर आपको लेना हो तो ले लेना। बाय द वे मैंने ये लाइट क्यों लिया, देखो मेरे पास अब तक बहुत सारी सीओबी लाइट्स हैं। सीओबी लाइट्स किस किस टाइप की होती हैं पहले मैं बता देता हूँ। एक होती है डे लाइट बैलेंस जो कि फिफ्टी सिक्स हंड्रेड के फिक्स कलर इंटेंसिटी पे आती है, और एक होती है बाई कलर जिसके अंदर आप अपना कैल्विन कंट्रोल कर सकते हो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड से लेकर के सिक्सटी एट हंड्रेड कैल्विन के बीच में मोर ग्रेडियंट टोनालिटी आपके फुटेज में देने में। जैसे ये पीछे जो लाइट आपको अभी रिफ्लेक्ट होती हुई दिख रही है, एक बाई कलर लाइट है जो मैंने पीछे लगा रखी है। बट जो R G B C O B lights है ना, वो बहुत लिमिटेड मार्केट में आपको अवेलेबल होती हैं। आरजीबी पैनल्स आपको इजीली मिल जाते हैं, बट सीओबी लाइट्स बहुत लिमिटेड अवेलेबल है और अदर ब्रांड्स की तो वो बहुत एक्सपेंसिव पड़ती हैं। मतलब अगर आप अपर्चर की एक टू हंड्रेड वॉट या थ्री हंड्रेड वॉट की लाइट लेने जाएंगे तो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक एक्सपेंड करना पड़ेगा to get a full RGB spectrum वाली आरजीबी लाइट। बट Digitek ने ये कर दिखाया और Digitek ने मोस्ट अफोर्डेबल ये सीओबी लाइट बनाया है। आज इसके बारे में हम लोग जानेंगे, इसे टेस्ट करेंगे। यार ये एक आरजीबी, आरजीबी आपको पता है क्या हेल्प करता है, बिकॉज ऑफ ये एक फुल कलर स्पेक्ट्रम वाली लाइट है, तो आप अपने हिसाब से टोनालिटी को कंट्रोल कर सकते हो। आरजीबी सीओबी लाइट अगर आपके पास है शूट्स में तो आपको बहुत एडवांटेज होंगे over the period of video production. अब देखिए ये इस तरीके से आपको बॉक्स में नजर आती है। मैंने आपको प्राइस बता दिया है, काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में है। इसकी पैकिंग भी बहुत डिसेंट है और मैं इसको एक बार ही अनबॉक्स कर लेता हूँ। बाय द वे मैं इसको ऑलरेडी अनबॉक्स कर चुका हूँ, बट मैं आप लोगों के सामने फिर भी दिखा देता हूँ बॉक्स में से क्या मिलता है। आप जब इस बॉक्स को ओपन करेंगे, आपके सामने जो है वो इस तरीके से इसकी, अ, पावर केबल नज़र आएगा। ये पावर केबल है इसकी, ठीक है। और उसके बाद हमें ये, ओके, मैं बॉक्स को नीचे रखता हूँ। प्रॉपरली पैकिंग होके आती है, तो यस पैकिंग बहुत अच्छे से आपको दिखेगी इसकी। इसका नीचे रख देते हैं हम लोग ये कार्टन, एंड ये हमारी टू हंड्रेड वॉट का पावर आउटपुट देने वाली फुल आरजीबी कलर स्पेक्ट्रम वाली सीओबी लाइट मेरे हाथ में आ चुकी है। ये इस तरीके से कुछ आपको नज़र आएगी, ठीक है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सामने की तरफ आपको पूरी मेटल फ्रेमिंग देखने को मिलती है। इसका जो योक है, ये योक भी जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, पूरा मेटल का बना हुआ है, मेटल योक दिया हुआ है। कुछ लाइट्स में मैंने देखा है जो बजट लाइट्स होती है ना, उनमें जनरली ये प्लास्टिक के होते हैं। तो प्लास्टिक के होने से प्रॉब्लम क्या होती है, जब आप कोई बड़ी बॉक्सेस लगाओगे जैसे कि 120 सेंटीमीटर का ऑक्टा बॉक्स लगाओगे या 90 सेंटीमीटर के हैवी बॉक्सेस लगाओगे तो उस केस में ये योक ना वो सही से काम नहीं कर पाते हैं, उनका वेट नहीं झेल पाते हैं। तो यहाँ पे ऑफकोर्स आपको एक पूरा फुल मेटल वाला योक मिलता है। तो इन टर्म्स ऑफ अगर मैं प्राइस के हिसाब से क्वालिटी की बात करूँ तो क्वालिटी में कोई आपको कमी नहीं देखने को मिलेगी इस लाइट के अंदर, ठीक है। फिर यहाँ पे हमें सामने की तरफ ये इसका जो है वो सी ओ बी चिप मिल जाती है। ये रेस की सी ओ बी चिप आप यहाँ देखेंगे, सी ओ बी चिप है इसकी। ये एक full R G B colour spectrum वाली चिप है। और अगर आप इसकी चिप को देखोगे ना, जो सामने यहाँ पे आपको चिप दिख रही है वो आपको अदर जो बाय कलर लाइट्स है उससे बिल्कुल अलग दिखेगी, क्योंकि इस चिप में आपको R G B plus bi colour दोनों के एलईडी का कॉम्बिनेशन मिलता है और इसी वजह से आपको जो चिप का लुक है वो थोड़ा सा आपको डिफरेंट नजर आता है। प्लस यहाँ पे पीछे की तरफ आपको एक प्लास्टिक का हैंडल मिल जाता है। तो कुछ जगहों पे ऑफकोर्स प्लास्टिक यूज की हुई है, जो पीछे का पार्ट है और आगे के पार्ट में थोड़ी प्लास्टिक का यूज किया हुआ है। बाकी ओवरऑल पूरी लाइट जो है मेटल की बनी हुई है। अब ये जो लाइट है ये डीसी पावर्ड लाइट है। डीसी पावर का मतलब है आपको जो ये केबल साथ में आती है डीसी केबल, इसके थ्रू ही इसे पावर अप करना पड़ेगा। आप इसे बैटरी से as of now power up नहीं कर सकते हो। बैटरी से पावर अप अगर इसे करना है आपको तो इसके लिए आपको बैटरी स्टेशन जो पावर स्टेशन होते हैं वो कैरी करने पड़ेंगे शूट्स में। और कभी कभार एक्चुअली मेरे पास जो मैक्सिमम लाइट है वो बैटरी ड्रिवन नहीं है, जिनमें वी माउंट बैटरीज नहीं लग सकती, और ये भी वी माउंट बैटरी से नहीं चलेगी, आपको इसके लिए पावर स्टेशन कैरी करना पड़ेगा। बट ओवरऑल अगर आप लाइट का ओवरऑल लुक देखोगे तो आपको बहुत अच्छा और डिसेंट नजर आता है। अगर मैं इसकी वेट की बात करूँ तो लगभग ये ढाई किलो के आसपास का वे करती है, तो मतलब 200 वॉट के अंदर एक डिसेंट वेट हमको देखने को मिल जाता है। ये जो लाइट है ये बोन्स माउंट लाइट है। बोन्स माउंट का मतलब है कि आप सारे अपने जितनी भी एलन क्रोम वाले जो सॉफ्ट बॉक्सेस हैं या Digitek के अपने खुद के सॉफ्ट बॉक्सेस आते हैं वो बोन्स माउंट वाले बॉक्सेस इस पे लगा सकते हो। नीचे अम्ब्रेला के लिए भी थ्रेड मिल जाता है, तो अगर आप अम्ब्रेला वाले अम्ब्रेला इस पे यूज करना चाहते हो तो नीचे एक थ्रेड दिया हुआ है, इसमें आप अम्ब्रेला भी अटैच कर सकते हो। सो अब मैंने लाइट को जो है वो मेरे स्टैंड पे माउंट कर दिया है और अब हम देखते हैं कि किस तरीके से ये वर्क करती है। तो जब आप अनबॉक्स करोगे ना तो आपको ये Reflector भी मिलता है जो कि 18 सेंटीमीटर का स्टैंडर्ड Reflector है। और ऑफकोर्स ये एक बोन्स माउंट है तो मैं ये Reflector भी लगा सकता हूँ, ये फ्रेनेल लेंस भी लगाता हूँ। ये फ्रेनेल लेंस बेसिकली क्या करते हैं, जो मेरा लाइट का आउटपुट है उसको भी बढ़ाते हैं। अगर 200 वॉट की लाइट होगी तो वो लाइट का आउटपुट बढ़ के लगभग ढाई सौ वॉट तक चले जाता है। दूसरा, ये मुझे पॉइंट सोर्स क्रिएट करने में हेल्प करते हैं, जैसे कि ये जो है मैं अगर इसको पीछे ले जाऊँ ऐसे तो ये ये सोर्स बड़ा कर देगा लाइट का और ये सोर्स मुझे छोटा कर देगा। तो मुझे पॉइंट सोर्स शूट करना है तो वो शूट करने में भी मेरे को बहुत हेल्प करते हैं। अब हम लाइट को ऑन करके देखते हैं और देखते हैं इसका कितना एक्चुअली में आउटपुट है। तो मैं पीछे कर देता हूँ ताकि ये मेरे आंखों में ना पड़े, ना नज़र नहीं आएगा, ठीक है। स्प्रेड होते हुए नज़र दिखाता हूँ मैं आपको। सो अभी ये ग्रीन कलर पे है, राइट, आपको पीछे पर्दे पे नज़र आ रहा होगा मेरा ग्रीन कलर, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा डाउन करता हूँ लाइट की पावर को, ये ग्रीन है, ठीक है। मैं इसका पूरा ह्यू सेचुरेशन कंट्रोल कर सकता हूँ। तो ह्यू का मतलब होता है कलर का लेवल और सेचुरेशन मतलब जो भी कलर आपने सेलेक्ट किया वो कितना प्रॉम्प्ट नज़र आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास ह्यू का कंट्रोल है और साथ साथ में पावर का कंट्रोल है। तो अगर मैं आपको इसको फुल पावर पे चला के दिखाऊं तो ये यहाँ से मैं इसको फुल पावर पे पूरा 200 वॉट कर देता हूँ। ये इसकी फुल पावर आउटपुट है, ठीक है। और फुल पावर आउटपुट पे लगभग ये 18,000 के आसपास का लक्स प्रोड्यूस करती है, जो कि आपको पीछे ऑलमोस्ट बैकग्राउंड मेरा ब्लो आउट होता हुआ नजर आ रहा होगा। ये ग्रीन कलर का टिंट पे मैंने अभी इसको रखा हुआ है, ठीक है। मैं अगर इसको अभी कम करूं पावर को तो मैं ह्यू पे हूं, अब मैं ह्यू सेलेक्ट कर सकता हूं। अब देखिए सारे ह्यूज मैं यहाँ पे कंट्रोल कर सकता हूँ। ऑलमोस्ट 360 डिग्री सारे ह्यूज का सिलेक्शन मुझे यहाँ पे देखने को मिलता है। मुझे रेड चाहिए कलर, ऑरेंज चाहिए, अगर मुझे you know golden hours को रेप्लिकेट करना है अपने शॉट के अंदर, अगर मुझे रेड कुछ और कुछ मैं ड्रामेटिक शूट कर रहा हूँ, कुछ रेड कलर टोनैलिटी देने, तो वो सब टोनैलिटी मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। प्लस यहाँ पे मुझे एफ एक्स यानी एफ एक्स बटन पे आप अगर क्लिक करेंगे तो आप फिर आप इसके सी सी टी मोड पे चले जाएंगे, जहाँ पे आप इसका केल्विन ट्वेंटी सेवन हंड्रेड से लेकर के और सिक्सटी फाइव हंड्रेड तक का केल्विन डिग्री आप यहाँ पे कंट्रोल कर पाओगे। इस लाइट का सी आर आई रेटिंग भी बहुत अच्छा है, 97 की इसमें सी आर आई रेटिंग देखने को मिलती है और इसमें मल्टीपल मोड्स भी मिलते हैं। जैसे अभी ये स्ट्रॉब मोड चल रहा है, ठीक है। अगर आपको कोई सीन पर्टिकुलर रेप्लिकेट करना है तो वो मोड्स को यूज़ करके रेप्लिकेट किया जा सकता है। तो लगभग ट्वेंटी प्लस मोड्स इसमें आपको मिलते हैं, ठीक है, जिनकी फ्रिक्वेंसीज और हर एक चीज़, ये आपका ये आपका एस ओ एस मोड हो गया, ठीक है। तो ऐसे मल्टीपल इफेक्ट्स मोड्स मिल जाते हैं, एफएक्स मोड्स मिल जाते हैं, जिनको यूज़ करके आप बहुत क्रिएटिविटी अपने शॉट्स में ऐड कर सकते हो। कुछ अगर आपको रेप्लिकेट करना है तो वो रेप्लिकेशन कर सकते हो। ये आपका फायर वर्क इफेक्ट हो गया। तो ऐसे बहुत सारे क्रिएटिव इफेक्ट्स का ऑप्शन भी आपको इस लाइट में देखने को मिलते हैं। इस लाइट को वाया रिमोट कंट्रोल भी कंट्रोल किया जा सकता है, जो कि सेपरेट परचेज है। अगर आप वो आप ब्लूटूथ रिमोट ले लीजिए, उसके थ्रू भी इसे कंट्रोल कर सकते हैं। इस लाइट को ब्लूटूथ से भी कंट्रोल किया जा सकता है वाया दी एप्लीकेशन. प्लस इसमें डीएमएक्स का भी ऑप्शन मिलता है, तो अगर आप इसे डीएमएक्स कंट्रोलर के थ्रू कंट्रोल करना चाहते हो, मल्टीपल लाइट्स हैं सेटअप पे, डीएमएक्स लगा दो केबल, इसमें आपका लैन केबल, और उसके थ्रू भी डीएमएक्स के थ्रू भी इसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो इस लाइट के साथ साथ में जो एक्सेसरीज इस लाइट के साथ में मैं यूज़ करता हूँ, सॉफ्ट बॉक्सेज, उन सब के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगा, तो जाके जरूर चेकआउट करिए। Thank you so much guys for watching this video. Stay tuned and keep shooting.